आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज बहुत ही important एक टॉपिक लेके आई हूँ जो सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। स्टेम वो काम अपने गार्डन में करना ज़रूरी होता है। जो जो प्लांट लेके आए हैं, पौध लगाई थी या छोटे प्लांट हैं, उनमें एक बहुत ही ज़्यादा important काम है जो फर्टिलाइज़र से भी ज़्यादा पानी भी देते हैं, आप सब कुछ देते हैं और कुछ चीज़ों का आपको ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता। इस टाइम वो काम आप करिए। चलिए मैं इस बात कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले हम जो वेजिटेबल्स लगाते हैं, कुछ फ्रूट्स लगाते हैं, flowering लगाते हैं, तो कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनको हमें बुशी करना होता है। देखिए, ये हमने जैसे कि मूली लगाई है और जैसे कि गाजर है और काफ़ी ऐसे प्लांट हैं जिनको हमें पिंचिंग करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। बस सिर्फ इनको इनको ऊपर से जैसे कि आपने ये एरिया देखा है पूरा भरा हुआ है वेजिटेबल्स में, चिलीज़ भी लगी है, तो हमें पिंचिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम धनिया है, मिर्चा है या बैगन है, किसी भी प्लांट को हम लगाते हैं तो अगर हम उनको अच्छे से पिंचिंग नहीं करते हैं और इनको हम निकालते नहीं तो वो बुशी नहीं होते हैं। अगर बुशी नहीं होंगे तो वो हमें अच्छी फ्रूट, अच्छा वेजिटेबल्स या flowering अच्छी नहीं देंगे या प्लांट हमारा इतना अच्छा ग्रोथ नहीं होगा, एकदम लंबा हो जाएगा और अच्छी ब्रांचेस हमें नहीं मिलेंगी। तो इनको किन किन प्लांटों को आपको पिंचिंग करना चाहिए, किन किन को नहीं करना चाहिए, किस टाइम करना चाहिए और कितने बड़े प्लांट हमारे हो जाने चाहिए तब हम अब पिंचिंग करना ज़रूरी है। तो देखिए, मैंने ये सारे प्लांट आपको पहले वीडियो दिखाया था, मैंने लगाए हुए थे और देखिए खूब अच्छे से ग्रोथ भी हो रही है, बहुत अच्छे से हम ख्याल भी रख रहे हैं और ग्रोथ देखिए लीव्स की शाइनिंग भी बहुत अच्छी आ रही है, लीव्स भी हमारे यहाँ बहुत अच्छा। तो देखिए इन प्लांटों को अगर हम ध्यान से नहीं करेंगे केयर, अगर प्लांट एकदम बड़ा हो जाएगा तो इतने अच्छी फ्रूट नहीं आते हैं उसमें। तो कुछ प्लांट के हमें कम से कम कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको हमें पाँच ही, तीन इंच पे पिंचिंग करना चाहिए, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिन्हें हमें पाँच छः इंच पे पिंचिंग करने चाहिए। तो देखिए ये मिर्ची के मेरे प्लांट कम से कम छः इंच के हो गए हैं, तो हमें छः इंच के पे इनकी पिंचिंग कर देनी चाहिए, इसलिए कि ये अच्छी ग्रोथ के लिए चारों तरफ ब्रांचेस तैयार करता है। तो हमें ऊपर की टिप हटानी है, सिर्फ जिसमें तीन या चार पत्तियां होती हैं वो टिप हटानी है। जिस टिप की हटाने के बाद जो नीचे के एरिया है पूरा टोटल, इन टोटल एरिया में न्यू प्लांट आएंगे, न्यू ब्रांचेस आएंगी, जिससे हमारा प्लांट एकदम बुशी होगा। बुशी होने का मतलब समझ लीजिए चारों तरफ फैलेगा और फैलने के बाद ही उसमें जब अच्छा प्लांट की ग्रोथ होगी और प्लांट मजबूत होगा, नीचे से ही मजबूत होता चला जाएगा, तो उसमें बहुत अच्छी फ्रूटिंग होगी, बहुत अच्छी ब्रांचेस आएंगी, तो फ्रूटिंग भी बहुत अच्छी होगी। तो अच्छी फ्रूटिंग के लिए, अच्छी flowering के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए तो हमें पिंचिंग बहुत ही important है। आप ये मत सोचिए कि अरे मेरे प्लांट हमारा ख़राब हो रहा है, हम कैसे तोड़े, इतनी मेहनत से हमने इसको बड़ा किया, तो ऐसा कोई बात नहीं। अगर हम किसी चीज़ को अच्छा करना चाहते हैं तो उसका हमें ख्याल थोड़ा सा रखना पड़ता है। तो देखिए ये प्लांट है, ये मैंने प्लांट लगाया था, flowering प्लांट है, बहुत ही अच्छा प्लांट है। तो इसको देख रहे हैं ना, अभी इसकी ग्रोथ के टाइमिंग है, इसलिए कि ये भी छोटा प्लांट है। तो जब ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा छः इंच पे, तब इसकी जो ब्रांचेस आएँगी तो उन ब्रांचेस में ही मैं टिप उसकी हटाऊँगी। अभी नहीं हटाएँगी कि अभी अगर हटा देंगे तो ये ग्राउंड से ही टच में है तो प्लांट फिर धीरे धीरे उसको मौका नहीं मिलेगा न्यू प्लांट निकालने का तो उसको हम कैसे हम ख़राब कर सकते हैं। तो ये बात का ज़रूर ख्याल रखिए, जब ये थोड़ा सा बड़ा हो जाए, पाँच इंच का या छः इंच का तो देखिए ये देख रहे हैं ना, अब इतना थोड़ा सा ये बड़ा हो गया है तो अभी हम इसको नहीं हटाएँगे। अभी थोड़ा सा दो इंच और इतना और बड़ा हो जाए, तब हम इसकी पिंचिंग करेंगे, तभी प्लांट बहुत ही अच्छी ग्रोथ पाएगा और काफ़ी तरह से फैला हुआ निकलेगा। तो इस टाइम इनका इस टाइम आपको इसकी पिंचिंग करनी चाहिए कि बहुत से फ्रेंड का कहना है कि हम पिंचिंग का टाइमिंग और टाइमिंग देखिए, ग्रोथ जब बनती है, जैसे ये देखिए मैंने पिंचिंग नहीं की तो एकदम फैल गया है, टेढ़ा मेढ़ा हो जा रहा है, तो हमें इनकी पिंचिंग करनी, तो ये थोड़े से हम बड़े करेंगे तो इसकी बड़ी पिंचिंग कर देना चाहिए। जब हमारा प्लांट थोड़ा सा टाइम एक छः इंच जैसे पिटोनिया है, ज़्यादा फैलेगा तो नहीं, हमारे इसको हमें छः इंच तक नहीं पहुँचाना है, तो इसको हमें तीन इंच के पे चार इंच पे इसकी पिंचिंग कर देंगे। अब देखिए हमने बड़ी टिप है तो हम इसको कटिंग के थ्रू लगा लेंगे तो हमारा न्यू प्लांट भी तैयार हो जाएँगे। तो मैंने पिटूनिया के अपने वीडियो में कटिंग बताई, बहुत ही आसानी से बहुत ही ईजी लग जाती है कटिंग इसकी। तो हम इनकी कटिंग करने के बाद इनकी पिंचिंग करने के छोटी जो टिप होती है इनको नहीं लगाएंगे। जो हमें देखिए ये देखिए इतना से ही हमारा प्लांट हम देख रहे हैं, ये ज़्यादा बड़ा मेरा नहीं हुआ तो हम अभी इसे कर देंगे तो एकदम फैल के आएगा पूरा भर के। देखिए इसमें सिर्फ एक ही प्लांट में हम पिंचिंग करेंगे और ये इतने छोटे पे नहीं करेंगे, जिसमें छः सात पत्तियाँ हों या तीन इंच या दो इंच का हो तो हम इतने भी इतने पे पिंचिंग नहीं करना है हमको, थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। देखिए मैंने हार्ड प्रोनिंग की थी, जी इसको हार्ड प्रोनिंग कहते हैं, जो काफ़ी बड़ी बड़ी डालियाँ हो जाती हैं उनको हम काट करते हैं, कट करते हैं हार्ड प्रोनिंग के लिए। तो देखिए मैंने कि न्यू ब्रांचेस कितनी सारी आ गई, देखिए हम कितनी ढेर सारी आ गई। तो ये पूरे ग्रोथ बहुत ही अच्छी flowering के लिए रेडी हो रहा है। तो अब आता है वर्मीना, वर्मीना भी देखिए मेरी ज़्यादा बड़ी फैल हमें बहुत अच्छा चाहिए तो हम वर्मीना की हमें ज़्यादा बड़ी नहीं है, ये तीन तीन इंच की है टिप, तो मैं टिप ही हटाऊंगी सिर्फ, जिसमें दो पत्तियाँ छोटी पत्तियाँ होती थी, टिप अगर रुक जाती है तो ब्रांचेस हमें अलग से ही प्लांट तैयार करना स्टार्टिंग कर देती तो वो बुशी प्लांट कहलाता है। बहुत अगर अभी flowering भी आने लगी हो वर्मीना में आपके और छोटा प्लांट है तो कोई बात नहीं, आप उसकी flowering की जो टिप है ऊपर की वो हटा दीजिए कि हमें थोड़ा फ़ायदा नहीं लेना, हमें ज़्यादा फ़ायदा इससे लेना है, तो हमें थोड़ा नुकसान करना पड़ता है कि फूल थोड़े से हटाने पड़ेंगे, तभी न्यू ब्रांचेस आएगी, पूरे चारों तरफ से पूरा पॉट फूलों से भर जाएगा। अब आया देखिए निटेशियम, तो निटेशियम में ये बात है कि निटेशियम में हम प्रूनिंग तो कर देते हैं, पिंचिंग कर देते हैं, मगर अभी थोड़ी सी ग्रोथ है, अभी देखिए मेरी छोटी छोटी ग्रोथ बढ़ रही है तो हम इसमें करेंगे। अब आ जाते हैं काफ़ी जैसे कि एस्ट्रस है और अडेनियम है, ये सब ऐसे बड़े प्लांट हैं, इनको टिप नहीं हटानी, इनको कटिंग ही करना चाहिए। तो मैंने देखिए ये ये सब प्लांट को टिप हटानी है, थोड़ा बुशी होंगे, बहुत अच्छे होंगे, तो मैंने ये सब देखिए आप ही के सामने प्लांट लगाए थे, ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है flowering के लिए अभी तो बहुत टाइम में थोड़ा सा है कि ये कम से कम पंद्रह बीस दिन लग जाएंगे। अब आ जाते हैं जो स्वीट we मटर है, जो उसमें बहुत अच्छी flowering आती है। तो देखिए अभी उसकी ग्रोथ हो रही है, तो इसको हम नहीं, इसमें इसमें हम पिंचिंग तब करेंगे, थोड़ा सा हो जाएगा तब इसके ऊपर की टिप जो है, टिप हटा देंगे सिर्फ।
अब देखिए ये एक फ्लावरिंग प्लांट है, ये बहुत छोटा है, अभी हमें इसमें नहीं करना है और ये थोड़ा सा जब बड़ा हो जाए। अब ये देखिए ये प्लांट एक है, जैसे पोपी है मेरे पास, येलो पोपी भी लगाया है मैंने और रेड रेड पोपी भी लगाया है। तो देखिए अभी इनमें हमें पोपी में नहीं करना है। इसमें ये बात पड़ जाती है कि चारों तरफ से फैल के आता है तो इसकी इतनी ज़रूरत नहीं होती है। अगर ये ब्रांचेस एकदम लंबे लंबे हो रहे हैं तब आप इसमें थोड़ा सा पिंचिंग कर सकते हैं। तो ये पिंचिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ऊपर की टिप हटाना। ऊपर की टिप हटाएंगे तभी हमारा प्लांट हो, कोई भी प्लांट हो, flowering रेडी हो जाएगा। अगर हम बड़े जब हो जाते हैं, बहुत बड़े हो जाते हैं, तब हम हटाते हैं, तब इतनी अच्छी flowering होती है कि नीचे से वो इतना कम कमज़ोर होता है तो वो एकदम पूरा लोड नहीं सह पाता है। जब हमारा प्लांट नीचे ही से ही मजबूत होकर, डाली मजबूत होगी, प्लांट मजबूत हो, तभी अच्छी ग्रोथ होगी उसकी। चलिए मैंने इसके अकॉर्डिंग आपको सारी जानकारी दे दी है। अगर वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके, जिससे नई नई जानकारी मैं देने की पूरी कोशिश करूंगी आपको। Thank you for watching my.